नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. इस वीडियो में हम बात करेंगे नेस्ले इंडिया के बारे में। नेस्ले इंडिया स्टॉक में अभी जिस हिसाब से करेक्शन चल रहा है, क्या लगता है कि नेस्ले इंडिया और भी करेक्शन हो सकता है, हमें इंतजार करना चाहिए या तो फिर अभी अपना पोजीशन बनाना चाहिए, या जिसका पोर्टफोलियो में ये स्टॉक है तो यहीं से सेल करके वेट करना चाहिए, जब स्टॉक और नीचे आ जाएगा उसके बाद में बाई करना चाहिए। इस वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पे नया है चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए। फ्रेंड्स अगर हम बात करेंगे आज के दिन में निफ्टी में अगर देखेंगे तो यहाँ पे ये टॉप लूजर में था। आप अगर जाएंगे यहाँ पे एनएसई में, एनएसई साइड पे देखेंगे निफ्टी आज के दिन में इतना ज़्यादा तो बढ़िया परफॉर्म नहीं किया है, लेकिन फिर भी यहाँ पे पॉइंट टू वन परसेंटेज का पॉजिटिव भी देखने को मिला था, जो कि यहाँ पे थर्टी थ्री पॉइंट्स का था, थर्टी फाइव पॉइंट्स का था। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे निफ्टी जो था यहाँ पे टॉप लूजर में one point two seven percentage का जो गिरावट देखने को मिला था, यहाँ पे नेस्ले इंडिया का देखने को मिला था। उसके बाद में मारुति सुजुकी था। तो यहाँ पे आज हम बात करेंगे नेस्ले इंडिया के बारे में। नेस्ले इंडिया में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे एक महीने में ये काफ़ी गिरावट देखने को नहीं मिल रहा है, वन पॉइंट एट परसेंटेज का करेक्शन है। सॉरी, यहाँ पे अगर सिक्स मंथ्स के बारे में बात करेंगे, सिक्स मंथ्स में यहाँ पे फिफ्टीन परसेंटेज का करेक्शन देखने को मिला है फ्रेंड्स। यहाँ पे एक बड़ा करेक्शन है यहाँ पे सिक्स मंथ्स में देखने को मिल रहा है। यहाँ पे अगर एक साल के बारे में बात करेंगे, एक साल में थ्री परसेंटेज का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। अगर हम पाँच साल का सिनारियो देखते हैं, पाँच साल में एक बहुत बड़ा Multibagger रिटर्न दिया है, जो कि वन सेवेंटी एट परसेंटेज का रिटर्न दिया है। अगर हम मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पे सिक्स हंड्रेड परसेंटेज का रिटर्न दिया है, यहाँ पे दो हज़ार दस से लेके, तो यहाँ पे एक बढ़िया सा रिटर्न दिया है। लेकिन अगर कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे यहाँ पे कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं, इस हिसाब से अगर हम देखेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे one lakh sixty seven thousand crore का मार्केट कैप है। इसका अगर पी की बात करेंगे, अभी एट्टी सेवन पी पे स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है। यहाँ पे आरओसी देखिए one seven one twenty six percentage का आरओसी है, मतलब रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जबरदस्त है यहाँ पे। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे डेट टू इक्विटी रेशियो के बारे में, तो यहाँ पे कंपनी का ऊपर इतना ज़्यादा डेट नहीं है, जो कि one zero point one three percentage का डेट है, जो कि लो डेट कंपनी है। तो यहाँ पे अगर लाइफ टाइम हाई की बात करेंगे, यहाँ पे twenty thousand six hundred nine rupees जो था यहाँ पे लाइफ टाइम हाई था। स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है seventeen thousand three hundred twenty seven पे। अगर इसी हिसाब से बात करेंगे कंपनी का डिविडेंड यील्ड भी वन परसेंटेज का डिविडेंड यील्ड है, one point one five percentage का डिविडेंड यील्ड है। अगर इसका परफॉर्मेंस के बारे में चेक करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट में अभी दिसंबर का क्वार्टर में जो यहाँ पे सेल्स पोस्ट किया था कंपनी ने three thousand eight hundred fifty three crore का सेल्स पोस्ट किया था, जो कि लास्ट दिसंबर में three thousand four hundred thirty three crore का सेल्स पोस्ट किया था। तो अगर उसी हिसाब से प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे प्रॉफिट था लास्ट दिसंबर में फोर एट्टी थ्री करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला था। लेकिन अभी अगर बात करेंगे यहाँ पे थ्री एट्टी सेवन करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला था, जो कि नेट प्रॉफिट में बिल्कुल डिक्लाइन नजर आ रहा था।
यहाँ पे ईयर ऑन ईयर के बारे में बात करेंगे तो भी डिक्लाइंड है, अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर के बारे में बात करेंगे तो भी डिक्लाइन नजर आ रहा था। अगर लास्ट चार क्वार्टर में अगर हम बात करेंगे यहाँ पे नेट प्रॉफिट के बारे में 2145 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला था, जो कि लास्ट चार क्वार्टर में। तो इसी हिसाब से अगर हम सेल्स के बारे में बात करेंगे, लास्ट चार क्वार्टर में 14,700 करोड़ का यहाँ पे सेल्स देखने को मिला था, जो कि सबसे हाईएस्ट है। अगर हम नेट प्रॉफिट भी देखते हैं सबसे हाईएस्ट है, जो कि लास्ट चार क्वार्टर में। तो कंपनी तो बहुत बढ़िया से यहाँ पे नेट प्रॉफिट ग्रोइंग हो रहा है। अगर हम सेल्स के बारे में बात करेंगे, सेल्स भी बहुत बढ़िया से ग्रोइंग हो रहा है। अगर बैलेंस शीट में जाके देखते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे शेयर कैपिटल ओनली 96 करोड़ का था आ, है। अगर इसी हिसाब से हम देखेंगे यहाँ पे रिजर्व रिजर्व तो कॉन्स्टेंटली ग्रोइंग होते जा रहा है। तो यहाँ पे 1988 करोड़ का रिजर्व हो चुका है। तो यहाँ पे अगर बोरोइंग की बात करेंगे, यहाँ पे 266 करोड़ का बोरोइंग है, जो कि इससे पहले था यहाँ पे 147 करोड़ का बोरोइंग था। बोरोइंग में थोड़ा सा यहाँ पे इंक्रीज हुआ है, लेकिन इतना ज़्यादा भी नहीं है। तो यहाँ पे अगर हम प्रमोटर होल्डिंग के बारे में बात करेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रमोटर का होल्डिंग जो है कांस्टेंट रहा है हमेशा। आप देखेंगे तो यहाँ पे लास्ट ट्वेल्व क्वार्टर में 62.76% का यहाँ पे कांस्टेंट रहा है प्रमोटर होल्डिंग, जो कि बहुत बढ़िया है। तो इस हिसाब से यहाँ पे अगर हम एफ आई के बारे में देखेंगे, एफ आई के पास में भी बहुत अच्छा सा होल्डिंग है, जो कि twelve point three six three five percentage का होल्डिंग है। तो यहाँ पे तो इस हिसाब से अगर हम डी आई के पास में देखेंगे, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के पास में अगर देखते हैं तो यहाँ पे seven point eight nine percentage उनके पास में होल्डिंग है। तो यहाँ पर अगर पब्लिक के पास में देखेंगे, पब्लिक के पास में 16.99% का होल्डिंग है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अभी तक अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो इमीडिएटली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके देख लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, आप सब तो वीडियो देखते हैं, यहाँ पे सब्सक्राइब ओनली 25% किए हुए हैं, तो आप सबको मैं रिक्वेस्ट करता हूँ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए कर लीजिए, ठीक है। उसके साथ में फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिए। फ्रेंड्स अगर आप मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं पर्सनली, यहाँ पे व्हाट्सएप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पर आप मेरे साथ में जरूर जुड़ सकते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इसी हिसाब से अगर हम बात करेंगे कंपनी का आज के दिन में कितना परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया वो हमें देखना बहुत जरूरी है। नेस्ले इंडिया में अगर हम देखेंगे तो आज के दिन में, आज का दिन अगर डाटा हम देखते हैं, यहाँ पे 73,279 क्वांटिटी यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है। यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया 30,000 क्वांटिटी डिलीवरी उठाया गया, जो कि 41% का डिलीवरी है। एक बढ़िया सा डाटा है। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे 52 वीक का लो क्या था, यहाँ पे 52 वीक लो जो था अभी नियरेस्ट था, सॉरी पिछले साल पिछले साल था, जो कि 16,070 के पास में यहाँ पे 52 वीक लो था, जो कि पिछले एक साल पहले की डाटा है, मतलब पिछले एक साल पहले यहाँ पे लो के पास में था, ये अभी बिल्कुल उसके नियरेस्ट आ चुका है 16,000 और यहाँ पे 17,345 पे है। अभी एक चार्ट पैटर्न में जाके मैं एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताने की कोशिश करूंगा फ्रेंड्स, ठीक है। उससे पहले अगर ये वीडियो आपने नहीं देखा, ये वीडियो जरूर देख लीजिए, जो कि नंबर वन क्वालिटी स्टॉक है। ये आपको जरूर आपके पोर्टफोलियो में कंसिडर करना है। उसका पीछे की रीजन क्या है उसमें बताया हुआ है, जरूर जाके आप देख लीजिएगा। और एक स्टॉक है यहाँ पे जीटीपीएल है, इसके बारे में भी बताया हुआ है। यहाँ पे जो भी स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में है यहाँ पे जाके आप जरूर विजिट कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है।
तो यहाँ पे अगर चार्ट पैटर्न आते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे चार्ट पैटर्न जरूर एक बार देखते हैं। तो यहाँ पे आप अगर जाके देखते हैं पहले एक्चुअल हमें यहाँ पे बाई करना है कि थोड़ा वेट करना है वो ज़रूर आपको देखना पड़ेगा। यहाँ पे अगर यहाँ पे अगर हम देखते हैं अभी तक कितना परसेंटेज का करेक्शन हो चुका है, अभी एक सिक्सटीन परसेंटेज का करेक्शन हो चुका है, ठीक है। तो अभी अगर पहले के डाटा के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे ये स्टॉक में कितना परसेंटेज का करेक्शन इससे पहले हुआ है वो हमें जानना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं यहाँ पे जो करेक्शन हुआ था यहाँ पे कितना परसेंटेज का करेक्शन हुआ था, यहाँ पे एक फिफ्टीन परसेंटेज का करेक्शन हुआ था। इससे पहले अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे कोविड के टाइम पे कितना परसेंटेज का करेक्शन हुआ था, यहाँ पे अगर देखते हैं कोविड के टाइम पे तो यहाँ पे ट्वेंटी सेवन परसेंटेज का करेक्शन हुआ था फ्रेंड्स। तो अगर उससे पहले भी अगर हम देखेंगे यहाँ पे 2019 को, तो यहाँ पे एक 14.5 परसेंटेज तक का करेक्शन हुआ था। तो यहाँ पे अगर देखेंगे यहाँ पे यहाँ पे एक ट्वेंटी ट्वेंटी वन परसेंटेज का करेक्शन हुआ था, ठीक है। तो इससे पहले अगर हम देखते हैं यहाँ पे 2017 को, देखिए यहाँ पे 21 परसेंटेज का करेक्शन हुआ था। मेरा डाटा निकालने का रीजन क्या है मैं आपको बिल्कुल बताना चाहता हूँ। यहाँ पे देखिए एक बार हुआ है 2017 में, ठीक है, जो कि सॉरी 2016 में यहाँ पे कितना परसेंटेज करेक्शन है, 21 परसेंटेज का करेक्शन है। यहाँ पे 21 परसेंटेज का करेक्शन है, यहाँ पे 14.5 परसेंटेज का करेक्शन है, यहाँ पे 27 परसेंटेज का करेक्शन है, यहाँ पे 15 परसेंटेज का करेक्शन है, यहाँ पे 16 परसेंटेज का करेक्शन है। इससे पहले जो भी ऐसे ही गिरावट देखने को मिला है, मिनिमम 15 परसेंटेज का गिरावट देखने को मिला है, मिनिमम 15 परसेंटेज का करेक्शन देखने को मिला है। लेकिन जब कोई बाय किया है यहाँ पे, जब 15 परसेंटेज स्टॉक गिर जाने के बाद में कोई भी स्टॉक में पोजीशन बनाया है तो उनको कितना रिटर्न मिला और कितना दिन में रिटर्न मिला वो देखना हमें बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे अगर देखते हैं, यहाँ पे अगर 15 परसेंट गिर गया तो उसके बाद में ये स्टॉक में अगर हम पोजीशन बनाते हैं तो यहाँ पे कितना परसेंटेज का देखने को मिलता है फायदा, यहाँ पे देखेंगे ज़रूर हम, ठीक। तो यहाँ पे करेक्शन होने के बाद में यहाँ पे किसने बाई किया, उसके बाद में अगर यहाँ तक होल्ड किया तो यहाँ पे 23 परसेंटेज का यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिला। कितना दिन में, 300 डेज में, ठीक है, 300 दिन में यहाँ पे 300 परसेंटेज का यहाँ पे सॉरी 300 डेज में प्रॉफिट देखने को मिला। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे भी एक कितना दिन में रिकवरी आया। यहाँ पे अगर किसने बाई किया, यहाँ पे 21 परसेंट है। यहाँ पे अगर हम देखते हैं, यहाँ से लेके अगर कैलकुलेट करते हैं, यहाँ पे एक चीज़ मैं सॉरी मैं जब फिफ्टीन परसेंटेज का बात करता हूँ तो मेजर भी हमें फिफ्टीन परसेंट करना चाहिए मेरे हिसाब से। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे फिफ्टीन परसेंटेज स्टॉक गिर गया यहाँ पे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे बाई किया, ठीक है। तो यहाँ पे जब बाई किया, यहाँ पे बाई किया तो हम लेंगे यहाँ पे हाई तक, ठीक है। हाई तक अगर पोजीशन बनाते हैं 137 डेज में हमें 18-19 परसेंटेज का गेन मिला। जब 15 परसेंट स्टॉक गिर जाता है तो वहाँ पे 19 परसेंटेज का प्रॉफिट मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी सेम सिचुएशन है, यहाँ पे भी बाई किए, ठीक है, स्टॉक यहाँ तक आ गया, उसके बाद में हमने यहाँ पे पोजीशन बनाया, यहाँ पे हाई तक हम रखेंगे अपना पोर्टफोलियो में, तो यहाँ पे 108 डेज हमने लिया और यहाँ पे अपने को मिला 18 परसेंट, ठीक है। तो इसी हिसाब से हर एक जगह में ऐसे ही हमें अपॉर्चुनिटी मिला है जो कि बहुत इजीली यहाँ पे रिकवरी हुआ है। यहाँ पे हम देखेंगे तो यहाँ पे ज़्यादातर करेक्शन हो चुका था, लेकिन हमें अपना 15 परसेंट के पास में हमें बाई करना है, ठीक है। तो 15 परसेंट तक आ गया था स्टॉक यहाँ पे, यहाँ पे हमने बाई किया तो हमें कितना दिन लगा ये स्टॉक में रिकवरी होने में। यहाँ से हमने बाई किया, स्टॉक और भी नीचे गया था लेकिन हमें वहाँ तक होल्ड करना था, मतलब वहीं से बाई करके। तो यहाँ पे ओनली यहाँ पे 27 डेज में हमारा टारगेट अचीव हो गया, मतलब एक महीने में हमें अठारह परसेंटेज का गेन मिल गया, ठीक है। तो यहाँ पे इसी हिसाब से सेम सिनारियो बना। तो यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे भी 15 परसेंट गिरने के बाद में अगर किसने यहाँ पे बाइंग किया तो उसके बाद में यहाँ तक का कितना दिन है, 180 डेज में 19 परसेंटेज का गेन मिला, ठीक है। जहाँ पे मैं 30 परसेंटेज का गेन की बात करता हूँ वो पॉसिबल होता है फ्रेंड्स। 30 परसेंट जो गेन है वो प्रैक्टिकल बन सकता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन हम पेशेंस के साथ में अगर Stock Market को स्टडी करके उस हिसाब से इन्वेस्ट करते हैं तो थर्टी परसेंट बन ही जाता है। अगर ब्लू चिप स्टॉक आप रेफर करेंगे तो वहाँ पे तो थर्टी परसेंट बन ही जाएगा। अगर आप स्मॉल कैप स्टॉक अगर चूज करेंगे अपना पोर्टफोलियो में वहाँ पे तो ज़्यादा बनता है। लेकिन ऐसे होता नहीं है। हमारा मन में क्या होता है कि नहीं स्टॉक तो गिर गया, अभी बीस परसेंट तो नेगेटिव में हूँ, तो अभी क्या करेंगे, तो वो भी तो बता दो। अगर आप इससे बताएंगे तो इससे आपका पोर्टफोलियो में कुछ स्टॉक तो रहेगा, बीस परसेंट क्या चालीस परसेंट तो गिर भी सकता है, लेकिन वो फिर भी रिकवरी होता है। मार्केट के साथ में मार्केट जैसे रिकवरी होता है वो स्टॉक भी रिकवरी होगा, अपना टारगेट जरूर अचीव होगा। लेकिन आपको होल्डिंग करना चाहिए, सारे स्टॉक जो भी आपने स्टडी करके बाइंग किया हुआ है वो स्टॉक को होल्ड करना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। तो अभी हमारे पास में ये अपॉर्चुनिटी है, अगर स्टॉक गिरेगा तो कहाँ तक गिर सकता है वो तो बताओ फ्रेंड्स। अगर यहाँ पे स्टॉक अगर गिरता है, यहाँ से अगर गिरता है, फिर फर्दर अगर गिरता है स्टॉक बिल्कुल ये पोजीशन तक बिल्कुल आ सकता है, ठीक है। मैं बिल्कुल भी डिनाई नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पे ये जो लाइन है तो यहाँ पे ये तक, ये लाइन तक बिल्कुल स्टॉक यहाँ पे लुढ़क सकता है। अगर यहाँ पे गिरता है तो ये जो है ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन सकता है, जो कि 16,500 से लेके 16,600 का लेवल है। यहाँ पे बिल्कुल सॉरी सॉरी 16,400 से लेके 16,600 का जो लेवल है, तो यहाँ तक स्टॉक बिल्कुल नीचे आ सकता है अगर यहाँ पे इस लेवल तक आता है तो। तो फिर भी आपको डरना नहीं चाहिए मेरे हिसाब से। एक Multibagger स्टॉक है, अगर आपके पोर्टफोलियो में नहीं है तो आप ले सकते हैं। इसमें रिस्क आपका कम है, लेकिन रिटर्न आपको एक बढ़िया सा रिटर्न मिल सकता है, जो कि अगर आप सिक्स मंथ्स भी होल्ड करते हैं आपको अठारह परसेंट तक गेन मिल सकता है, ठीक है। ऐसा स्टॉक में अगर आप swingtrade करते हैं बहुत अच्छा पैसे बनता है, ठीक है। लेकिन अगर आप इसमें मेरे हिसाब से आपको पोजिशनल ट्रेड के लिए एक बेहतरीन स्टॉक है, तो इसमें अगर आप swingtrade करेंगे बढ़िया सा पैसे बनेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आप किसको लॉन्ग टर्म के लिए लेना चाहते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लॉन्ग टर्म में भी एक अच्छा सा रिटर्न दिया है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे दस साल में पंद्रह परसेंटेज का रिटर्न दिया है, लेकिन हमने हमने जब चेक किया यहाँ पे ये स्टॉक में, तो कहीं पे भी स्टॉक अगर पंद्रह परसेंट गिरा है, वहीं पे हमने अगर बाइंग किया है तो छः महीने में हमारा पंद्रह सॉरी एटीन परसेंट बना है, ठीक है, एटीन परसेंट बना है। अगर ऐसे दो बार होता है, यहाँ से आपने एटीन परसेंट प्रॉफिट बुकिंग किया, दूसरा स्टॉक में स्विच हो गया। Stock Market में स्टॉक की कमी नहीं है, स्टॉक बहुत सारा स्टॉक में अपॉर्चुनिटी है, तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करने के बाद में दूसरा स्टॉक में स्विच हो जाएंगे, वहाँ पे सिक्स मंथ्स टाइम देंगे, वहाँ पे भी पंद्रह परसेंट बीस परसेंट बन जाएगा, ठीक है। तो वहाँ पे आपका थर्टी परसेंट बन ही जाता है। लेकिन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लॉन्ग टर्म में पैसा बनता है, मैं नहीं बोलता हूँ कि नहीं बनेगा, बहुत बढ़िया अच्छा पैसा बनेगा, पंद्रह परसेंटेज का रिटर्न कोई कम नहीं है। जहाँ पे हमें एफडी में पाँच परसेंट छः परसेंट मिलता है, यहाँ पे पंद्रह परसेंट मिल रहा है, तो बहुत बढ़िया है। लेकिन फिर भी अगर आप swingtrade करते हैं ना तो बहुत और भी अच्छा आपका पैसा बनता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आया, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। मेरे हिसाब से आप इसमें पोजीशन बना सकते हैं। इसका जो टारगेट रहेगा तो यहाँ पे लाइफ टाइम हाई के लिए लेके चल सकते हैं, यहाँ के लिए लेके चल सकते हैं। यहाँ तक अगर आप पोजीशन बना के चलते हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक का आपको बिल्कुल नाइनटीन परसेंटेज का गेन मिल सकता है, जो कि सिक्स मंथ्स का टाइम फ्रेम में आपका बिल्कुल ये टारगेट अचीव हो सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर वीडियो आपको पसंद आए, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में यहाँ पे आप अगर मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं तो यहाँ पे जरूर जुड़ सकते हैं। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो में।